Hello hello everyone, very welcome. So guys, UGC NET exam paper 1 की अभी हम यहाँ पर क्लास करेंगे। गाइस देखिए, अभी हमारा चल रहा है PDE, people development and environment, लोक विकास और पर्यावरण। गाइस इससे पहले हमने एक क्लास कर लिया है, आज हमारा दूसरा क्लास है। जिन लोगों ने अभी तक इससे पहले की क्लास नहीं देखी तो देखिए आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन पर जाना है। डिस्क्रिप्शन पर जाइए, क्लास का लिंक वहां पर दिया हुआ है, सॉरी playlist का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से सारी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। आज हमारा दूसरा क्लास है। तो देखिए गाइस आपको क्या करना है, सबसे पहले Telegram channel को ज्वाइन करना है। तो देखिए Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन पर जाइए, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम पे सर्च कीजिए this is study, आपको मिल जाएगा और यहां से आप Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। गाइज हमारा देखिए teaching aptitude, research aptitude, ICT, communication complete हो गया है। अभी हमारा पीडी चल रहा है। जिन लोगों ने अभी तक इससे पहले की क्लास नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन पर जाना है, playlist का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से सारी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। सो गाइज देखिए क्लास आपको यदि अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले, अपने दोस्तों में अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर कीजिए। और देखिए इस यूट्यूब चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट क्लास का notification मिल सके। नेक्स्ट क्लास का notification आपको तभी मिलेगा जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। सो गाइस देर ना करते हुए जल्दी से क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए इससे पहले की क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा था, पर्यावरण के बारे में पढ़ा था कि पर, पर्यावरण क्या होता है और क्या क्या अर्थ पड़ते हैं, सॉरी क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं पर्यावरण पे, किस तरह के सकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, किस तरह के नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, ये सारा कुछ हमने पढ़ लिया था। गाइस यहाँ पर जितनी भी आपकी क्लासेस की गई है अभी तक हुई है, सारा कुछ आपके Syllabus के अकॉर्डिंग सारी क्लासेस यहाँ पर की गई है। गाइस देखिए Syllabus आपको कहाँ मिलेगा, ये इस क्लास का पीडीएफ और सारी क्लासेस का पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा वो मैं वो मैं आपको क्लास के लास्ट में बताऊंगा। तो गाइस स्टार्ट करते हैं क्लास को। सबसे पहले सबसे पहली बात देखिए, इकोलॉजी पारिस्थितिकी क्या होता है, क्या अर्थ है पारिस्थितिकी का और इकोलॉजी का मतलब क्या होता है। तो देखिए इकोलॉजी का सर्वप्रथम उपयोग किसने किया था, किसने प्रयोग किया था, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, जर्मन प्राणी शास्त्री थे जिनका नाम था अर्निस्ट हैकेल। क्या नाम था? अर्निस्ट हैकेल ने देखिए 1866 ईस्वी में दिया था। कब दिया था? 1866 ईस्वी में।
गाइस देखिए अनहेस्ट अनहेस्ट हैकेल के बारे में हमने Geography में कंप्लीट डिटेल में पढ़ा है। अनहेस्ट हैकेल क्या है, इनके बारे में Geography में कंप्लीट पढ़ लिया है, डिटेल में सारा कुछ बताया गया है। तो देखिए पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग, पारिस्थितिकी शब्द का उपयोग किसने किया था? अर्नेस्ट हैकेल ने किया था, जो क्या थे? जर्मनी प्राणी शास्त्री थे। अठारह सौ छियासठ ईस्वी में इन्होंने उपयोग किया था, ठीक है, शब्द का प्रयोग किया था। उनके अनुसार क्या है, देखिए वातावरण और जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं। अब देखिए बहुत बार ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि पारिस्थितिकी क्या होता है, यानी कि इकोलॉजी क्या होता है, इकोलॉजी का मतलब क्या है, पारिस्थितिकी या पारिस्थितिकी शब्द का अर्थ क्या होता है। तो देखिए वातावरण में जो अर्नेस्ट हैकेल के अनुसार देखिए वातावरण में जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन, वातावरण में यानी कि इन्वायरमेंट में जो जीव समुदाय है उनके बीच पारस्परिक जो आपस में संबंध है, जो रिलेशन है, उनके अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं, उनके अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं, पारिस्थितिकी कहते हैं। और इसमें न केवल जीव एवं उनमें जीव एवं उनके जो निवास स्थान है इसमें जी, बल्कि जीवों का ही नहीं बल्कि साथ साथ किसका जो उसका जीवों का जो निवास स्थान है, संपूर्ण जो जैविक और अजैविक संगठक हैं उनका अध्ययन किया जाता है। ठीक है, उनका अध्ययन का बोध होता है। क्या होता है? बोध होता है, यानी कि अध्ययन किया जाता है। बल्कि इनके अंतर संबंधों के साथ साथ देखिए अंतर संबंधों के साथ साथ जटिल प्रक्रियाओं की भी जानकारी मिलती है, अर्थात उनकी जानकारी भी ली जाती है। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब है जो जीव है उनके जो निवास स्थान है, उनके संपूर्ण जैविक और अजैविक जो संगठन है, उनके जो जैविक और अजैविक संगठनों का अध्ययन किया जाता है। और इनके साथ साथ क्या है, इनके जो अंतर संबंध है, जटिल प्रक्रिया है, इनका भी अध्ययन करके इनकी जानकारी ली जाती है। ठीक है, इतना आपको समझ आ गया है ना, पारिस्थितिकी शब्द क्या है, पारिस्थितिकी का अर्थ क्या है, ये आपको अच्छे से समझ आना चाहिए। देखिए गाइस, पेपर वन में डिटेल में जिन्होंने डीपली पढ़ा है उनका पेपर वन में बहुत अच्छा स्कोर होता है। आपको कट टू कट सारे पॉइंट, आपको सारे टॉपिक्स डिटेल में आपको यहाँ पर पढ़ाए जा रहे हैं, पॉइंट टू पॉइंट सारे सारा कुछ आपको डिटेल में यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। सो गाइस देखिए, अब देखिए पर्यावरण के मुद्दे क्या हैं, इन्वायरमेंटल इशू क्या है। सबसे पहली बात सबसे इंपॉर्टेंट है जो पर्यावरण के इन्वायरमेंट सॉरी इन्वायरमेंटल जो इशू है वो क्या क्या है, पर्यावरणीय मुद्दे क्या क्या हैं। तो देखिए पर्यावरण मुद्दे के अंतर्गत वो सभी क्रियाएं आती हैं, वो सभी प्रक्रम आते हैं जिनसे क्या होता है, पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। कहने का मतलब यह है, हमारे आसपास, हमारे पर्यावरण में, हमारे इन्वायरमेंट में कहीं पर कोई क्षति होती है, कहीं पर कोई नुकसान होता है, तो उससे क्या होता है, नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ठीक है, और इसमें जैसे कि जल प्रदूषण हो गया, वायु प्रदूषण क्या है, प्रमुख और मुख्य पर्यावरणीय मुद्दा है। क्या है, इन्वायरमेंट इशू है, इन्वायरमेंटल इशू है, ठीक है। अब इन क्रियाओं के प्रभाव के स्तर के आधार पर क्या है, जैसे कि स्थानीय मुद्दे हो गए, क्षेत्रीय मुद्दे हो गए, वैश्विक मुद्दे हो गए, ठीक है। तीन तरह के इशू होते हैं, जैसे कि स्थानीय मुद्दे हो गए, क्षेत्रीय मुद्दे हो गए और क्या है, वैश्विक यानी कि इंटरनेशनल इशू हो गया। अब एग्जाम्पल हम यहाँ पर ले रहे हैं एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि दिल्ली में आपने देखा होगा, दिल्ली शहर में अन्य शहरों की तुलना में वहाँ की वहाँ की जो वायु की गुणवत्ता है बहुत ज़्यादा खराब है, ठीक है। दिल्ली शहर की जो वायु की गुणवत्ता है, जो वहाँ पे मतलब वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, एयर पॉल्यूशन वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अन्य शहरों की तुलना में बहुत सारी मेगा सिटी है, जैसे मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, कोलकाता हो गया, और भी है चेन्नई, मद्रास, ये सारी जो मेगा सिटी है, तो इनकी तुलना में जो दिल्ली शहर है वहां पर वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा है। क्या है, वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा है। और इस प्रदूषण को, जैसे कि दिल्ली शहर में बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण है, तो इस प्रदूषण को क्या कहा जाएगा, स्थानीय प्रदूषण कहा जाएगा या क्षेत्रीय प्रदूषण कहा जाएगा या वैश्विक प्रदूषण कहा जाएगा। तो देखिए दिल्ली शहर में जो वायु की गुणवत्ता बहुत ज़्यादा खराब है, इस प्रदूषण को, इस जो समस्या है, जो ये प्रदूषण की जो समस्या है, वायु प्रदूषण की, वायु पॉल्यूशन की जो प्रॉब्लम है, इसको क्या कहा जाएगा, स्थानीय मुद्दा कहा जाए कहा जाएगा। आज मैं पानी रखना भूल गया, चलो कोई नहीं। तो इसको क्या कहा जाएगा, स्थानीय मुद्दा कहा जाएगा। अब जैसे कि ताजे, वैसे ही ताजे जल की कमी हो गई, कहीं पर पानी की कमी हो गई, कहीं पर जनसंख्या वृद्धि हो रही है, कहीं पर पॉपुलेशन बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रही है, ये सारा क्या हो गया, स्थानीय मुद्दा हो गया। आपने देखा होगा जैसे कि अभी हिमाचल में बाढ़ आई, ठीक है, 2013 में उत्तराखंड में आपदा आई थी, अभी हिमाचल में वहां पर मतलब आपदा आपदा आई, क्षतिग्रस्त बहुत ज़्यादा आया, वहाँ की जो नदियाँ थी, जो नदी थी उसमें बहुत ज़्यादा पानी का बहाव आया, बाढ़ आई, जिससे लोगों का घर बह गया, पुल टूट गए, ब्रिज थे जो सारे टूट गए, जो आपस में एक दूसरे कस्बे को कनेक्ट करते थे, वो सारा कुछ वहाँ पर टूट गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, स्थानीय मुद्दा हो गया। क्या हो गया, स्थानीय मुद्दा हो गया। अब जैसे कि जबकि जैसे जैसे कि क्षेत्रीय वैश्विक स्तर पर वैश्विक तापमान हो गया, देखिए वर्ल्ड लेवल पे यानी कि वैश्विक स्तर पे, इंटरनेशनल लेवल पे तापमान हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गया, ध्रुवों का पिघलना, जैसे कि ग्लेशियर पिघल रहे हैं, जैसे मुद्दे क्या हो सकते हैं, इंटरनेशनल मुद्दे हो सकते हैं, इंटरनेशनल इशू हो सकते हैं। इतना आपको समझ आ गया ना गाइस। जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, जल्दी से क्लास को लाइक कर लीजिए। और जो पहली बार यहाँ पर आए हैं, देखिए पाँच सेकंड निकाल लीजिए और इस यूट्यूब चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नेक्स्ट क्लास का notification मिल पाए।
तो देखिए अब प्रदूषण क्या है, पॉल्यूशन क्या होता है। सबसे पहली बात, पॉल्यूशन क्या होता है, प्रदूषण क्या होता है। तो देखिए प्रदूषण से तात्पर्य क्या है, पर्यावरणीय सॉरी पर्यावरणिक परिवर्तन। प्रदूषण से क्या तात्पर्य है, पॉल्यूशन किसे कहा जाता है? इन्वायरमेंट में, पर्यावरण में जो परिवर्तन हो रहे हैं उससे जो मानव और जीवों को, जो मानव और जीवन पर, यानी कि मानव जीव सॉरी मानव और जीवों पर जो हानिकारक प्रभाव डालते हैं उनको क्या कहते हैं, प्रदूषण कहते हैं। क्या कहते हैं, पॉल्यूशन कहते हैं। बहुत बार यदि आपसे पूछा जाए बहुत स्टूडेंट से कि पॉल्यूशन क्या होता है, प्रदूषण क्या होता है, तो सही से वो बता नहीं पाएंगे कि प्रदूषण क्या होता है। ठीक है, तो प्रदूषण क्या होता है, हमारे पर्यावरण में जो परिवर्तन हो रहे हैं और परिवर्तन के कारण जीवों पे, मानव पर जो हानिकारक प्रभाव डाल रहे हैं, हानिकारक प्रभाव जो पड़ रहा है, उसी को प्रदूषण कहा जाता है, पॉल्यूशन कहा जाता है। और ये परिवर्तन, देखिए ये परिवर्तन प्राकृतिक कारणों से भी हो सकते हैं। जैसे कि क्या हो गया, ज्वालामुखी हो गया, सॉरी ज्वालामुखी हो गया, सुनामी हो गया, ज्वालामुखी हो गया, सुनामी हो गया, ये क्या हो गया, प्राकृतिक क्या हो गया, प्राकृतिक कारण हो गए। ज्वालामुखी, सुनामी प्राकृतिक कारण हो गए पॉल्यूशन के, परिवर्तन के प्राकृतिक कारण क्या हो गए, ज्वालामुखी हो गया और क्या हो गया, सुनामी हो गया। अब देखिए कुछ प्रदूषण क्या होता है, कुछ प्राकृतिक सॉरी परिवर्तन क्या होता है, मानव द्वारा भी निर्मित होता है। ठीक, किसके कारण, किसके कारण होता है, मानव के द्वारा भी निर्मित होता है। जैसे कि बहुत ज्यादा खनन करना, आपने देखा होगा जैसे कि बहुत ज़्यादा खनन किया जा रहा है, कोयले का खनन किया जा रहा है, सोने का खनन किया जा रहा है, और जैसे कि नदियों से खनन किया जाता है, रेत का बहुत अत्यधिक मात्रा में खनन किया जाता है, और प्राकृतिक संसाधनों का क्या होता है, अधिक उपयोग किया जाता है, मतलब अत्यधिक उपयोग किया जाता है। तो ये दोनों क्या है, दोनों क्या हो सकते हैं, मानव पर, जीव पौधों पर क्या कर रहे हैं, हानिकारक प्रभाव डाल रहे हैं। क्या डाल रहे हैं, हानिकारक प्रभाव डाल रहे हैं। तो इसी को प्रदूषण कहा जाता है। इन परिवर्तन इन परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप क्या होता है, प्रदूषण बढ़ता है। जैसे कि प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक हम उपयोग कर रहे हैं तो आने वाले समय में बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे और इससे क्या होगा, प्रदूषण बढ़ेगा। क्या होगा, प्रदूषण बढ़ेगा। खनन हम अत्यधिक मात्रा में कर रहे हैं तो इससे भी क्या होगा, प्रदूषण बढ़े बढ़ेगा। ये जो खनन करना, प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करना, ये किसके द्वारा हो गया, मानव निर्मित हो गया, मानव निर्मित से परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, और पर्यावरण में जो वंचित और हानिकारक तत्वों को तत्वों का प्रभाव होता है, पर्यावरण में जो अवांछित हानिकारक तत्व होते हैं उनका भी प्रभाव होता है। ठीक है, इतना आपको अच्छे से समझ आ गया ना।
पीडीएफ आपको मिल जाएगी, क्लास के एंड में मैं आपको बता दूंगा कि पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी। अब देखिए प्रदूषण के प्रकार, कितने प्रकार के प्रदूषण होते हैं। सबसे पहली बात प्रदूषण के प्रकार, तो वायु प्रदूषण हो गया, ठीक है, वायु प्रदूषण जैसे कि अभी दिल्ली का उदाहरण यहाँ पर दिया गया है कि दिल्ली में एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, अन्य शहरों की तुलना में दिल्ली की जो वायु प्रदूषण है, जो वायु की गुणवत्ता है बहुत ज़्यादा खराब है, तो वहाँ पर वायु प्रदूषण है। ध्वनि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण कहाँ पर होता है आपने देखा होगा, जैसे कि गाड़ी कहीं पर कोई आजकल बुलेट लेकर जो बाइक होती है, बुलेट लेकर बहुत सारे लोग जाते हैं, उनका अपना साइलेंसर कुछ इस तरह से सिस्टम फिट किया रहता है कि वो पटाखे की तरह आवाज़ करता है, जिससे क्या होता है जो बच्चे होते हैं उन पे बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, है ना, डर जाते हैं बच्चे उनसे। तो ध्वनि प्रदूषण, ये भी ध्वनि प्रदूषण की क्रिया में आता है। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में वहां पर देखिए वायु प्रदूषण तो होता ही है, साथ साथ वहां पर मशीनें चल रही होती है जिसका क्या होता है ध्वनि प्रदूषण होता है, जिससे क्या होता है वॉइस यानी कि आवाज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में आती है। आपने देखा होगा डीजे, शादियों में डीजे का प्रयोग किया जाता है। अब तो खैर बहुत कम आवाज़ में प्रयोग किया जाता है, लेकिन पहले क्या हुआ था जब डीजे शुरू शुरू में आया था तो वहाँ उस समय डीजे की जो आवाज़ थी बहुत ज़्यादा लाउड कर ली जाती थी, बहुत ज़्यादा बढ़ाई जाती थी ताकि लोगों को मालूम हो कि इस शादी में डीजे किया गया है, है ना। तो इससे क्या होता था, ध्वनि प्रदूषण होता था, ठीक है। जल प्रदूषण हो गया, ठीक है, जल प्रदूषण हो गया। आजकल जो पानी के स्रोत हैं उनको, उनकी साफ सफाई नहीं की जाती है, जिस कारण से क्या होता है जल प्रदूषण हो जाता है, ठीक है। मृदा प्रदूषण हो गया, अपशिष्ट प्रदूषण हो गया, रेडियोधर्मी प्रदूषण हो गया। तो गाइस देखिए इतने प्रकार का प्रदूषण होता है, छह प्रकार के प्रदूषण होते हैं जो बहुत ही मुख्य होते हैं। अब देखिए सबसे पहले वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण क्या है? तो देखिए वायु प्रदूषण का मतलब होता है वायुमंडल में विभिन्न प्रकार के जो विषाणु होते हैं, जो धुआं होते हैं, जो अन्य प्रदूषण कारकों की उचित सीमा से अधिक मात्रा में होती है। क्या होती है? उचित सीमा में अधिक मात्रा से होती है और अनुपात में बदलाव होता है, अनुपात में बदलाव का होना, ठीक है, ये क्या है? वायु प्रदूषण है। अब देखिए वायु प्रदूषण मानवीय गतिविधियों और प्राकृतिक कारणों से भी हो सकता है, ठीक है। वायु प्रदूषण मानव की गतिविधियों से भी होता है और प्राकृतिक कारणों से भी होता है। जैसे कि कहीं पर सुनामी आ गया, सॉरी कहीं पर क्या हो गया, ज्वालामुखी आ गया। अब देखिए कुछ ज्वालामुखी के बहुत सारे प्रकार होते हैं। कुछ ज्वालामुखी बहुत ही आराम से, मतलब बहुत ही स्लोली स्लोली पृथ्वी से बाहर आते हैं, पृथ्वी की धरातल से जो अंदर से बाहर आते हैं, भूगर्भ से बाहर आते हैं। और कुछ ज्वालामुखी क्या होते हैं, एकदम से पहाड़ों में, चट्टानों में ब्लास्ट हो जाते हैं, जिससे क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है, है ना। जैसे सुनामी आ गया कहीं पर, जो मछलियां होती है, जो जल में रहने वाली जो मछलियां होती है वो क्या होती है, बह बह जाती हैं और क्या होता है, किनारे में आ जाती हैं, जिस कारण से क्या होता है, वो मर जाती हैं, सड़ जाती है और उनके जो सड़ने के कारण क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है, वायु प्रदूषण होता है। फैक्ट्रियों से जो फैक्ट्रियों से धुआं निकलता है उससे भी क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। तो वायु प्रदूषण का कैसा होता है, वायुमंडल में विभिन्न प्रकार के जो विषाणु होते हैं, धुएं होते हैं, ये क्या करते हैं, वायु को प्रदूषित करते हैं। और देखिए अधिक मात्रा में यदि विषाणु धुआं का विषाणु अधिक मात्रा में वायु में जो विषाणु और धुआं आ गया, मिल गया वायु में, तो वायु क्या हो जाती है, प्रदूषित हो जाती है। अब देखिए वायु प्रदूषण के कारण क्या क्या हैं। सबसे पहला कारण क्या है, यातायात और औद्योगिक विकास, औद्योगिक का जो विकास हो रहा है इसके कारण से भी वायु प्रदूषण हो रहा है। जैसे कि गाड़ियों का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जा रहा है, आपने देखा होगा हर शहर में गाड़ियों का उपयोग बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, हर किसी के पास अपनी प्राइवेट कार है, प्राइवेट बाइक है, उससे जो धुआं निकल रहा है उससे भी क्या हो रहा है, वायु प्रदूषण हो रहा है। ठीक है, यातायात के साधनों और उद्योगों के से उद्योगों से वृद्धि हो रही है। आजकल गाड़ियों में भी वृद्धि हो रही है और उद्योगों में भी वृद्धि हो रहे है, वृद्धि हो रही है, जिस कारण से क्या हो रहा है, वायुमंडल में विषाणु की मात्रा बढ़ती जा रही है। जो विषाणुओं की मात्रा है वो बढ़ती जा रही है और जिससे क्या हो रहा है, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड आदि बढ़ रहा है। ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, इसमें वायु में विषाणु बढ़ रहे हैं। अब देखिए इसके प्रमुख कारण है औद्योगिक प्रदूषण हो गया, वनों की कटाई हो गया और अम्लीय वर्षा हो गई। अब देखिए औद्योगिक प्रदूषण यानी कि कारखानों और उद्योगों और ऊर्जा स्रोतों से विभिन्न विषाणु धुएं निकलते हैं, जिनमें जिनसे वायु क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है। मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि उद्योगों से, कारखानों से, फैक्ट्रियों से जो ऊर्जा निकल रही है वो क्या हो रही है, उसमें विभिन्न प्रकार के विषाणु निकल रहे हैं, धुएं निकल रहे हैं, जो क्या हो रहे हैं, वायु में मिल रही है और वायु को प्रदूषित कर रही है। वनों की कटाई, देखिए वनों की कटाई, वनों की कटाई से क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का उत्पादन कम हो रहा है। यदि पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा मात्रा में काटे जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा अत्यधिक मात्रा में काटे गए हैं पेड़ों को वनों से, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का जो ऑक्सीजन का उत्पादन है बहुत कम हो रहा है। जिस जैसा कि धूल धुएं आदि वायुमंडल में मिल जाते हैं, धूल धुएं आदि वायुमंडल में मिल जाते हैं, जिससे क्या हो रहा है, वायु प्रदूषण हो रहा है। ठीक है, अम्लीय वर्षा हो गया, जैसे कि सल्फर नाइट्रोजन के विषाणु वायुमंडल में जाकर अम्लीय वर्षा के रूप में गिरते हैं, जो पृथ्वी पर प्रदूषण का कारण बनते हैं। आपने सुना होगा अब ताजमहल है, जो ताजमहल का कलर हल्का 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 पीला पड़ रहा है, बहुत ही हल्का हल्का पीला पड़ रहा है। क्यों पड़ रहा है? क्योंकि अम्लीय वर्षा बहुत ज्यादा हो रही है, जिस कारण से जो सफेद जो ताजमहल है, सफेद मार्बल से जो बना हुआ ताजमहल है, वो बहुत ही हल्का हल्का सा पीला पड़ रहा है। ऐसा सुनने में आ रहा है, एक आर्टिकल में मैंने ऐसा पढ़ा था। तो ये किस कारण से हो रहा है? अम्लीय वर्षा के कारण ये सारा कुछ हो रहा है।
अब देखिए वायु प्रदूषण के प्रभाव, वायु प्रदूषण के क्या प्रभाव पड़ते हैं। गाइस देखिए पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है, आप निश्चित रहिए, मैं आपको क्लास के एंड में बता दूंगा कि आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगी। अब देखिए वायु प्रदूषण के क्या क्या प्रभाव पड़ रहे हैं। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य प्रदूषण, सॉरी स्वास्थ्य प्रदूषण, देखिए वायु का स्वास्थ्य पर सबसे ज्यादा प्रदूषण, सॉरी सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। प्रदूषण का स्वास्थ्य पे, मानव के स्वास्थ्य पे बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है, बहुत ही अत्यधिक मात्राओं में, मात्रा में प्रभाव पड़ रहा है। आपने देखा होगा अधिकतर जो पुरुष हैं या जो महिलाएं हैं, महिलाओं में इतना देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन पुरुषों में सांस लेने की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, सांस लेने की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। एक तो कुछ पुरुष मतलब अत्यधिक मात्रा में पुरुष स्मोकिंग भी कर रहे हैं, ड्रिंक भी करते हैं, ऊपर से वायु प्रदूषित मतलब प्रदूषण, वायु में प्रदूषण भी बढ़ रहा है। सिगरेट पीने से धुआं जो जा रहा है वो वायु को प्रदूषित कर रहा है, जिससे क्या हो रहा है, वायु प्रदूषित तो हो रहा है, साथ में क्या हो रहा है, फेफड़ों का रोग भी बढ़ रहा है। क्या हो रहा है, फेफड़ों का रोग भी बढ़ रहा है, अस्थमा जैसी बीमारियां आ रही है, हो रही है, अब ब्रोंकाइटिस हो रहा है। क्या हो रहा है, ब्रोंकाइटिस हो रहा है। तो देखिए स्वास्थ्य पर, स्वास्थ्य पर प्रदूषण का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ रहा है। सांस लेने में कठिनाई हो रही है, फेफड़े के, फेफड़ों के रोग बढ़ रहे हैं, अस्थमा हो रहा है, ब्रोंकाइटिस हो रहा है। अब देखिए वनस्पति, वनस्पति और प्राणियों पर प्रभाव, वनस्पति और प्राण-, प्राणियों पर प्रभाव, वनस्पति और प्राणियों पर प्रभाव। वायु प्रदूषण से पौधों की जो अवनति होती है, जीवों के स्वास्थ्य, स्वास्थ्य पर भी बुरा बुरा प्रभाव पड़ता है। देखिए वायु प्रदूषण का मानव के साथ साथ जो, जो पृथ्वी पर जो पौधे हैं, जो जीव हैं, उन पर भी बुरा, बुरा प्रभाव पड़ता है, ठीक है, उन पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। अब जैसे कि अम्लीय वर्षा, अम्लीय वर्षा से क्या हो रहा है, जल स्रोत और मरुस्थलीय क्षेत्रों का प्रदूषण होता है। जैसा कि राजस्थान में वहां पर अम्लीय वर्षा होगी तो वहां के जो जल स्रोत है वहां पर जल स्रोतों में प्रदूषण बढ़ेगा, जिससे कि पृथ्वी के जीवन, जीवन समर्थन क्षमता कम हो जाएगी। जो पृथ्वी की जो इम्यूनिटी है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, जिससे क्या होगा, पृथ्वी की जो जीवन समर्थन क्षमता है वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब है जलवायु परिवर्तन। क्या है, जलवायु परिवर्तन। गाइस देखिए वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण से, वायु प्रदूषण के कारण जल, जलवायु परिवर्तन हो सकता है और हो रहा है, ठीक है। वायु प्रदूषण बढ़ रहा है, जलवायु परिवर्तन भी बढ़ रहा है। आपने देखा होगा मानसून कभी लेट आ रहा है, कभी जल्दी आ रहा है। ये किस कारण से हो रहा है, जलवायु परिवर्तन के कारण से ही हो रहा है, जिससे, जिससे, जिससे बदलते मौसम पैटर्न, बढ़ती तापमान आदि का प्रभाव पड़ रहा है। जिससे आपने देखा होगा ग्लोबल वार्मिंग कितनी ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा मात्रा में ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन हो रहा है, कभी तापमान बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा, कभी कभी बारिश हो रही है जिससे बाढ़ आ रही है, नदियाँ आ रही है, सॉरी नदियों में आपदा आ रही है।
आपदाएं आ रही हैं, क्षतिग्रस्त बहुत ज़्यादा हो रहा है, पहाड़ों में बादल फट जा रहा है, तो ये जलवायु परिवर्तन के ही कारण हो रहा है। अब देखिए वायु प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय, क्या-क्या नियंत्रण के उपाय हैं। सबसे पहला जो यूरोपीय उत्सर्जन और ईंधन नियम, यानी कि उच्च दक्षता वाले ईंधन का उपयोग प्रयोग करने से उत्सर्जन कम होता है, जैसे कि B S V I sorry B S I V से वी एस वी आई मानक में बदलाव के माध्यम से वाहनों का उत्सर्जन को कम किया जाए, कम किया जा रहा है। कहने का मतलब यह है कि अब आपने देखा होगा इलेक्ट्रॉनिक कारें आ रही है, इलेक्ट्रॉनिक बाइक आ रही है, जिससे कि ईंधन का प्रयोग कम हो। ठीक है, शहरों में इलेक्ट्रॉनिक कार बन चुकी है, आ गई है मार्केट में, बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक कारें आ गई है, बाइक आ गई है, जो क्या है चार्ज करने पर ही यूज चला सकते हैं आप, उनको उपयोग कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि ईंधन को सीमित मात्रा में प्रयोग करना है, जैसे कि पेट्रोल डीजल जो भी है हमारे प्राकृतिक ईंधन है, इनको सीमित मात्रा में उनका उपयोग करना है। ठीक है, अब देखिए नियम, विशेष दिनों पर गाड़ियों की आवृत्ति में परिवर्तन से यातायात कम होता है, जिससे कि प्रदूषण घट घट रहा है। कहने का मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक कार है, इलेक्ट्रॉनिक बाइक है, इनका उपयोग जब ज़्यादा मात्रा में होगा तो इससे क्या होगा, प्रदूषण भी नहीं होगा। आपने देखा होगा डीजल गाड़ी जो पेट्रोल गाड़ी है उनसे धुआं निकलता है, जिससे क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। ठीक है, डीजल गाड़ियों में परिवर्तन यानी कि सल्फर युक्त जो डीजल के बजाय हरित डीजल का प्रयोग करने से प्रदूषण कम होता है। और वाहनों में जो सीएनजी पेट्रोल की जगह सीएनजी का प्रयोग करने से यातायात प्रदूषण कम होगा। पेट्रोल की जगह आप सीएनजी का प्रयोग करेंगे, उससे क्या होगा, प्रदूषण, यातायात प्रदूषण बहुत कम होगा। अब देखिए ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत, ज्वारीय ऊर्जा और पवन ऊर्जा जैसे वैकल्पिक स्रोतों का प्रयोग करके वाहनों की जो ऊर्जा आपूर्ति को स्वच्छ बनाने का प्रयास किया गया है। और वाहनों में स्क्रब लगाना, वाहनों में प्रदूषण को रोकने के लिए स्क्रब जैसी तकनीकों का प्रयोग करना है। फैक्ट्रियों में बैग फिल्टर, फैक्ट्रियों की जो चिमनियों में, जो फैक्ट्रियों में लगी चिमनियां होती हैं उन पे क्या होना चाहिए, बैग फिल्टर लगाने से कण पदार्थ का उत्सर्जन कम हो जाता है। ये चिमनियों पे, फैक्ट्रियों की चिमनियों पे जो बैग फिल्टर लगेगा उससे क्या होगा, जो विषाणु निकलते हैं वो उनका उत्सर्जन बहुत कम सीमित मात्रा में होगा। स्वच्छ परिवहन समिति, उच्च वायु प्रदूषण के कारण डीजल वाहनों के परिवहन पर प्रतिबंध लगाने से प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। जैसे कि शहरों में इलेक्ट्रॉनिक कारों का प्रयोग बहुत ज़्यादा मात्रा में अब किया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स का प्रयोग किया जाएगा, जिससे क्या होगा, प्रदूषण बहुत कम होगा। राष्ट्र राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता निगरानी कार्यक्रम, इस कार्यक्रम के माध्यम से परिवेश परिवेशी गुणवत्ता परिवेशी वायु गुणवत्ता की निगरानी की जाती है। इस कार्यक्रम के माध्यम से परिवेशी गुणवत्ता की क्या की जाती है, निगरानी की जाती है। और क्या होता है, वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपायों को ध्यान रखा जाता है। ठीक है, अब है प्राकृतिक शुद्धिकरण की प्रक्रिया। प्राकृतिक शुद्धिकरण की प्रक्रिया क्या क्या है, तो वायु गुणवत्ता मापन और प्राधिकरण, सबसे पहली बात सबसे पहला जो पॉइंट है वायु गुणवत्ता मापन प्राधिकरण। यह क्या करता है, यह प्रक्रिया क्या करता है, पर्यावरण में जो वायु में जो मौजूद प्रदूषण के जो स्रोतों को पहचानता है। क्या करता है, वायु में वायु प्रदूषण के स्रोतों को पहचानता है, पर्यावरण में जो वायु प्रदूषण के स्रोत हैं उनको पहचानता है, उनका मापन करने में मदद करता है, उनको मापता है, उनको आंकता है कि कितना है, कितना प्रदूषण बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है। यहाँ तक कि विभिन्न प्रदूषकों की मात्रा और प्रकार का आकलन भी करता है। अब देखिए प्रदूषण को कम करने के उपाय क्या क्या हैं। सबसे पहली बात कि प्रदूषण के जो स्रोत हैं उनको पहचानना है, उसके बाद उपाय को तय करना है, उपायों को तय किया जाता है, ठीक है, तय करना है जो प्रदूषण को कम करने में मदद करे, ठीक है। इसमें जैसे कि उदाहरण के लिए स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग करना है, परिवहन के प्रदूषण को नियंत्रण करना है, जैसे कि डीजल पेट्रोल वाहनों का उपयोग बहुत कम करना है, और औद्योगिक उपाय आदि शामिल हो सकते हैं, यानी कि औद्योगिक उपाय करना है। जैसे कि अभी मैंने बताया है जो फैक्ट्रियां हैं उनकी जो ऊपर चिमनी लगी होती है उन पे क्या लगाना है, बैक फिल्टर लगाना है, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया ना। अब देखिए जन जागरूक, जन जागरूकता यानी कि लोगों को प्रदूषण के दुष्प्रभाव के बारे में जागरूक करना है। जागरूक करना बहुत ही अति महत्वपूर्ण है। जब लोगों को लोग जब लोग समझेंगे कि उनका कृषि, उनका स्वास्थ्य, उनका सामाजिक जीवन प्रदूषण के कारण बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा है, तो वो क्या करेंगे, स्वयं ही उपायों का पालन करेंगे, प्रेरित मतलब उपायों का पालन करने के लिए प्रेरित होंगे, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया ना। अब देखिए कानूनी प्रावधान। कानूनी प्रावधान क्या है, सरकारें क्या करती है, प्रदूषण को नियंत्रण के लिए क्या करती है, कानूनी निर्धारण करती है, एक नियम बनाती है, एक रूल बनाती है, जो उसको फॉलो नहीं करेगा उसको दंड दिया जाता है, ठीक है। जो उपायों को पालन करने में सहायक होते हैं या विभिन्न प्रदूषणों को, विभिन्न प्रदूषण स्रोतों को क्या करता है, नियंत्रित करने और उचित बजट दी, बजट दी यानी कि उन, उनके लिए एक उचित, सॉरी उचित बजट तय करता है, उनके लिए उचित बजट, उचित बजट प्रोवाइड करता है, उनको देता है, और प्रदूषण नियंत्रण के लिए तंत्र और विधियों का पालन करने में मदद करता है। आपने देखा होगा आपके शहरों में एक गाड़ी आती है जो कूड़ा ले जाती है, गीला कूड़ा अलग से ले जाती है, सूखा कूड़ा अलग से ले जाती है। आपके शहर में, आपके गांव में, आजकल गांव में ना, उत्तराखंड में गांव में बाल्टी मिली है, एक ब्लू कलर की बाल्टी मिली है, एक हरे कलर की बाल्टी मिली है, और उन पे दोनों में से एक सूखे सूखे कूड़े के लिए यूज की जाती है, एक गीले कूड़े के लिए यूज की जाती है। और इसी तरह से आपके शहरों में ब्लू हरी बाल्टी इसी तरह की बड़ी बड़ी बाल्टियां टाइप की लगी हुई हैं, डस्टबिन लगा हुआ है ताकि सूखा कूड़ा के लिए अलग, गीला कूड़ा के लिए अलग, और गाड़ियां भी प्रॉपर तरीके से गाड़ियां भी लगाई गई हैं कस्बों में, शहरों में, कि ताकि कूड़ा को नियंत्रित, कूड़े को एक जगह में सीमित मात्रा में एक जगह में डाला जाए और उनका उपयोग किया जाए, कूड़े का भी उपयोग किया जाए, है ना। अब है ध्वनि प्रदूषण। क्या है ध्वनि प्रदूषण?
अब देखिए ध्वनि प्रदूषण क्या होता है। ध्वनि प्रदूषण से जो विशेष रूप से उन स्थानों पर बुरा, बुरा प्रभाव डालता है जहां पर अत्यधिक शोर का स्तर होता है, जहां पर बहुत ज़्यादा मात्रा में शोर होता है, जैसा कि औद्योगिक क्षेत्र, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन, जहाँ पे जो इंडस्ट्रियल एरिया होता है, जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा होता है, जो औद्योगिक क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर शोर बहुत ज़्यादा होता है। किस चीज़ का? मशीनों का शोर बहुत ज़्यादा होता है। वाहन यातायात, बड़े-बड़े शहरों में आपने देखा होगा, जो कैपिटल शहर है, जिस स्टेट का कैपिटल है उस शहर में आपने देखा होगा यातायात, वाहन यातायात बहुत ज़्यादा यूज होता है। आपने देखा होगा वहाँ का थोड़ा जो क्लाइमेट है, जो इन्वायरमेंट है, थोड़ा अपने गांव से, अपने शहर से थोड़ा अलग होता है, क्योंकि वहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, ध्वनि मतलब ध्वनि प्रदूषण बहुत ज़्यादा होता है और नगरीय क्षेत्रों में भी ये देखने को मिलता है। और ध्वनि प्रदूषण के कारण क्या होता है, हमारे शरीर और मानसिक स्वास्थ्य पर क्या होता है, बुरा असर पड़ता है, बुरा प्रभाव पड़ता है। साथ ही प्राकृतिक जीवों के लिए भी खतरनाक है, प्राकृतिक जीवों पर भी ये क्या करता है, बुरा प्रभाव डालता है। अब देखिए ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए क्या-क्या उपाय किए जाते हैं। सबसे पहली बात, ध्वनि स्रोतों की जो निगरानी है उनका प्रबंधन किया जाए, ध्वनि स्रोतों की निगरानी की जाए, उनका प्रबंधन किया जाए, जैसे कि यातायात वाहन हो गए, औद्योगिक क्षेत्र हो गए, नगरीय क्षेत्र हो गए, जहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर होता है, जहाँ पर ध्वनि का उपयोग बहुत ज़्यादा होता है, निगरानी प्रबंधन के उपायों का पालन करना वहाँ पर बहुत ज़्यादा आवश्यक है। आप अपनी जो बाइक है, आजकल मैंने अभी एक बुलेट का एग्जांपल दिया था ना कि बुलेट में साइलेंसर को इस तरह से फिक्स कर लेते हैं कि वहां पर पटाखे की आवाज़, बुलेट पटाखे की आवाज़ देता है। तो देखिए सरकार ने उस पर क्या कर लिया है, चालान कर लिया है। ऐसी कोई बुलेट आपके शहर में आसपास पुलिस को दिखती है तो पुलिस क्या करेगी, उस बुलेट को उठाकर थाने में ले जाएगी और चालान करेगी बाकायदा। दूसरी बार, तीसरी बार अगर ऐसी हुआ तो बुलेट जब्त कर ली जाएगी, जो बाइक है वो क्या होगी, जब्त कर ली जाएगी। तो नियमों का पालन करना अति आवश्यक है। या शोर के स्रोतों को नियंत्रित करके ध्वनि प्रदूषण को कम करने में क्या करता है, मदद करता है। शोर शमन यंत्रों का उपयोग, देखिए उच्च शोर स्तर वाले जो शोर शमन यंत्र हैं, जो देखिए बुलेट पे जो साइलेंसर पे जो लगाया जाता है, जो सिस्टम लगाया जाता है, उनको विभिन्न प्रकार के जो शोर को विशिष्ट तरीकों से नियंत्रित किया जाता है। अभी एग्जाम्पल दिया है आपको। शोर संरक्षण के नियमों का क्या करना है, पालन करना है। उनका जो शोर संरक्षण के नियमों को, उनकी विधियों को प्राथमिकता देती है कि ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित क्या किया जाए, किया जा सके, नियंत्रित किया जा सके और इन नियमों का क्या किया जाए, पालन किया जाए। जागरूकता, जागरूकता और शिक्षा, देखिए ध्वनि प्रदूषण के लिए क्या क्या करना है, लोगों को जागरूक करना है, उनको शिक्षित करना है, उनको शिक्षा देना अति आवश्यक है कि लोग समझ सके कि ध्वनि प्रदूषण हमारे स्वास्थ्य पे बुरा प्रभाव डाल रहा है, हमारे पर्यावरण पे क्या कर रहा है, बुरा प्रभाव डाल रहा है। तो उन्हें तो उन्हें सही दिशा में कदम उठाने की क्या मिलेगी, प्रेरणा मिलेगी। ठीक है, अब देखिए जल प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण।
तो देखिए जल प्रदूषण को कैसे नियंत्रित किया जाए। जल प्रदूषण, तो जल प्रदूषण क्या है, एक बड़ी समस्या है। जल प्रदूषण क्या है, किस तरह से नियंत्रण किया जाए, उस पर हम यहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे। गाइस जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक कर लीजिए और इस यूट्यूब चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए। पाँच सेकंड अपना निकालिए और जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और लाइक कर लीजिए। आज मैं पानी रखना अपने लिए भूल गया हूँ। तो देखिए जल प्रदूषण क्या है, एक बड़ी समस्या है। क्या है, एक बड़ी समस्या है जो किसी भी जीव विविधता के लिए खतरनाक हो सकती है। यानी कि इस धरती पे जीवन के लिए, सभी जीवों के लिए, सभी प्राणियों के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, बहुत ही ज़्यादा भयानक हो सकता है। यह जल में विभिन्न प्रदूषकों की मात्रा बढ़ने के कारण होता है जो मानव गतिविधियों से पैदा होता है। जल प्रदूषण सबसे ज़्यादा किसके कारण होता है, मानव गतिविधियों के कारण होता है। देखिए प्राकृतिक कारणों से उतना नहीं होता है जितना मानव निर्मित कारणों से होता है, ठीक है, मानव की गतिविधियों से होता है। यह विभिन्न स्रोतों से जैसे कि कृषि, औद्योगिक उपयोग, औद्योगिक उपयोग, जल सफाई की कमी, अनुपयुक्त जल व्यवस्था आदि के कारण हो सकता है। कहने का मतलब जैसे, जैसे कि हम एग्रीकल्चर करते हैं, कृषि करते हैं, जो सड़ा गला जो, जो भी हमारे पास जो भी सड़ा गला जो भी जैसे कि घा घास यानी कि धान के जो पेड़ पौधे होते हैं जो सड़ गल जाते हैं, उनको कभी भी गीले स्थान पर नहीं डालना है, यानी कि पानी के स्रोतों के आसपास नहीं डालना है, सूखे स्थानों पर डाला डाल दिया जाता है, जिन्हें हम पराली कहते हैं। पराली। वो दिल्ली का वायु प्रदूषण क्यों हो रहा है, कहा जाता है कि पंजाब के कारण होता है, ऐसा कहा जाता है। अब इसका रियल फैक्टर क्या है वो मुझे भी मालूम नहीं है, वो आप खुद से मालूम कीजिए कि रियल फैक्टर क्या है। लेकिन कहा जाता है कि पंजाब में किसान पराली को जलाते हैं, जिस कारण से वहाँ का धुआं दिल्ली पहुँच जाता है। कितना ये सच है ये मालूम नहीं है, इस पर आप अपनी थोड़ा रिसर्च कीजिए, पढ़िएगा जरा इसके बारे में। तो देखिए कृषि में मतलब पानी के जल के स्रोतों के आसपास हमें कोई भी किसी भी तरह का इस तरह का कोई भी अपशिष्ट नहीं डालना है जिससे क्या हो, जल प्रदूषित हो। औद्योगिक उपयोग, देखिए आपने देखा होगा कानपुर में, देखिए यहाँ पर एक कानपुर एक शहर पड़ता है जहाँ पर क्या होता है, चमड़े के चमड़े की फैक्ट्रियां हैं जहाँ पर जूते बहुत अत्यधिक मात्रा में बनाए जाते हैं। कानपुर शहर में सुना है ऐसा, दे पढ़ा है मैंने ऐसा कहीं पर कि कानपुर में जूते की फैक्ट्रियां बहुत ज़्यादा हैं, चमड़े की जो फैक्ट्रियां बहुत ज़्यादा हैं। वहाँ पे चमड़े के चमड़े से रिलेटेड जितना भी जूता हो गया, बैग हो गया, जितनी भी सारी चीज़ें वहाँ पर बनाई जाती हैं। तो वहाँ का पानी देखिए, वो जो नदी है, जो गंगा नदी वहाँ से बहती है, तो वहाँ में वहाँ पर डाल पहले डाला जाता था, जिससे क्या होता था, गंगा नदी दूषित होती। हालांकि अब ऐसा नहीं किया जाता है।
अब अलग से सेपरेट तरीके से वहाँ पर एक सिस्टम बनाया गया है, अब ऐसा नहीं होता है, ऐसा कहा जाता था। आपके आसपास कभी भी कोई भी आप काम करते हैं या औद्योगिक काम करते हैं या कुछ भी करते हैं, लेकिन नदी नालों में कभी भी कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं डालना है जिसके कारण क्या हो, जल दूषित हो। आपने देखा होगा गंगा नदी ऋषिकेश हरिद्वार में, वहाँ पर गंगा नदी में कपड़े नहीं धुल सकते हैं, साबुन से नहीं नहा सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा, जल दूषित होगा, ठीक है। और जो जल स्रोत हैं, जो प्राकृतिक जल स्रोत हैं, उनकी साफ सफाई करनी है, ठीक है, साफ सफाई में कोई कमी नहीं करनी है, ठीक है। तो देखिए यदि हम ये सारा कुछ नहीं करेंगे तो क्या होगा, जल प्रदूषित होगा। अब देखिए नियंत्रण के उपाय, नियंत्रण के उपाय क्या है, जागरूकता। सबसे पहले जल प्रदूषण के लिए क्या करना है, प्रदूषण के प्रति क्या है, जल प्रदूषण के प्रति क्या है, जागरूकता को बढ़ाना है, शिक्षा देनी है, उनको साक्षरता कार्यक्रम आयोजित किए जाने चाहिए, ठीक है, यानी कि जागरूकता कार्यक्रम किए जाने चाहिए। जल संरक्षण, यानी कि जल संरक्षण के उपायों के लिए अपनाने के लिए जो जनता को प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है, जैसे कि बारिश के पानी संचित करना, बारिश के पानी को कलेक्ट करना। आपने देखा होगा आजकल एक योजना भी चली थी कि आपको गांव में कि बारिश से जो छत के ऊपर पानी गिरता है उसको एक टैंक बनाया जाता है ठीक घर के बगल में, और छत का पानी उस टैंक में डाला जाता है और उसको संचित किया जाता है ताकि हम उपयोग कर पाए, ठीक है। यानी कि सींचने के लिए, पेड़ पौधों को सींचने के लिए, सिंचाई करने के लिए, नहाने के लिए, मतलब जो पशु हैं उनके नहाने के लिए उस पानी को किसी न किसी रूप में उपयोग कर सके, जल संवर्धन या उपयोग करना आदि। औद्योगिक प्रदूषण को नियंत्रित करना है, फैक्ट्रियों में, कंपनियों में, जो भी कंपनियां होती है, फैक्ट्रियां होती है, वहां पर प्रदूषण को नियंत्रित करने का, नियंत्रित करने का निर्देश देना चाहिए, निर्देशों को पालन करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। जल सफाई, नदियों, झीलों और समुद्रों की सफाई और जल उपयोगिता की सुरक्षा के लिए सरकार को उचित उपाय अपनाने चाहिए। मैंने जैसा कि एग्जाम्पल दिया है कि जो गंगा नदी है ऋषिकेश हरिद्वार में, आप वहां पर गंगा नदी में कपड़े नहीं धुल सकते हैं, साबुन से नहीं नहा सकते हैं, ठीक है। यदि आप ऐसा करते हुए पाए गए तो देखिए पनिशमेंट मिलेगी और साथ में आपका चालान भी कटेगा, पनिश भी किया जाएगा। दूसरी बार आपको गंगा के, जो गंगा नदी के आसपास भी नहीं घूमने दिया जाएगा। ऐसा भी किया जा सकता है, ठीक है, ऐसा भी किया जा सकता है। कृषि प्रथाओं में परिवर्तन, देखिए कृषि उपयोग में उर्वरकों का सावधानी पूर्वक और सही उपयोग करने के उपाय अपनाए जाने चाहिए ताकि प्रदूषण को कम कर सके। कृषि के लिए देखिए बहुत कम मात्रा में रासायनिक उर्वरकों का उपयोग करना चाहिए, ठीक है, बहुत कम मात्रा में जो प्राकृतिक उपयोग, प्राकृतिक उर्वरक है उसका उपयोग करना चाहिए, ठीक है।
जैसे कि गोबर खाद का उपयोग करना चाहिए। जो रासायनिक उर्वरक हैं उनका उपयोग बहुत कम करना चाहिए। इससे क्या होगा, मृदा प्रदूषण भी होगा, दूसरा क्या होगा, एग्रीकल्चर यानी कि कृषि प्रदूषण भी होगा, ठीक है, मृदा प्रदूषण होगा जिससे आपकी कृषि प्रभावित होगी। दूसरा, दूसरा क्या होगा, वहां पर जल अत्यधिक मात्रा में उपयोग होगा, ठीक है, जल प्रदूषण यानी कि जल अत्यधिक मात्रा में उपयोग होगा, ठीक है। अब है जल प्रबंधन, ठीक है, जल प्रबंधन। तो जल संचयन, संवर्धन और व्यवस्थित उपयोगों के लिए जल प्रबंधन की योजनाएं बनानी चाहिए। निगरानी नियमित यानी कि सरकार को प्रदूषण को मापने के लिए निगरानी के लिए क्या करना चाहिए, उपकरण और नियामक प्रणाली विकसित करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए, नियामक प्रणाली विकसित करनी चाहिए। विकल्पी ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग, पारिस्थितिकी तंत्र में प्रदूषण कम करने के लिए जो विकल्पी ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग करना आवश्यक है, ठीक है। साफ पानी की आपूर्ति, साफ पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए जल संचयन और सफाई के प्रोत्साहन के उपायों को अपनाना चाहिए। और कानूनी प्रावधान यानी कि प्रदूषण को रोकने के लिए क्या होना चाहिए, सख्त कानूनी प्रबंधन सॉरी प्रावधान बनाए जाने चाहिए, सॉरी प्रावधान बनाए जाने चाहिए ताकि उनका पालन किया जाना चाहिए, ठीक है, उनका पालन किया जाना चाहिए। जल प्रदूषण के निपटाने के लिए समृद्धि, सामर्थ्य और सामग्री की आवश्यकता है, ठीक है, समृद्धि, सामर्थ्य और सामग्री की आवश्यकता है और सभी समुदायों को मिलकर काम करने की आवश्यकता है, आवश्यकता है ताकि हम आने वाली पीढ़ियों के लिए स्वच्छ और स्वस्थ जल की आपूर्ति सुनिश्चित कर सके, ठीक है, स्वच्छ और स्वस्थ जल की आपूर्ति सुनिश्चित कर सके। सो गाइस देखिए हमारा जल प्रदूषण की आज दूसरी क्लास थी, दूसरी क्लास थी। तो गाइस देखिए आपकी क्लास कंप्लीट हो गई है। देखिए पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी और सारी क्लासेस की पीडीएफ आपको कहाँ दी गई है, तो देखिए टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रोवाइड कर लिया गया है। टेलीग्राम चैनल पे आपको सारी क्लासेस की पीडीएफ प्रोवाइड किया गया है। Teaching aptitude, teaching aptitude, research aptitude, communication, ICT और पीडी, पीडी की क्लास का भी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल को आप कहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पर जाना है, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पे सर्च कीजिए this is study, आपको मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। आपको क्या करना है, this is study search करना है। सो गाइज आपकी आज की क्लास यहीं तक।